दोस्तों, दर्दनाक हो सकता है टॉन्सिल्स की स्थिति का होना। आखिर कैसे इससे राहत पाएं, इस बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दरअसल गले में जब खराश होती है तो वही टॉन्सिल्स की जलन और सूजन का कारण बन जाती है। अगर सही समय पर इसका इलाज ना किया जाए तो आपको बहुत गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। दरअसल अगर सूजे हुए टॉन्सिल्स हैं तो वो काफ़ी दर्दनाक हो सकते हैं। टॉन्सिल्स गले की छोटी ग्रंथियां होती हैं जो कि दोनों तरफ एक एक होती हैं, जिसका काम ऊपरी श्वसन पथ को संक्रमण से बचाना होता है। अगर इसमें दर्द हो जाए तो स्थिति काफ़ी दर्दनाक होती है। हालांकि गले में खराश टॉन्सिल्स या सूजन का कारण बनती है। अगर लगातार इसमें सूजन हो रही है तो इससे न सिर्फ दर्द होता है बल्कि खाना खाने में भी दिक्कत आ सकती है। टॉन्सिल्स कई मामलों में संक्रमण का कारण बनते हैं। सामान्य सर्दी virus, influenza virus, adeno virus, respiratory syncytial virus और एपस्टीन बार वायरस की वजह से होती है। कई बार एंटीबायोटिक दवाइयों से इसे ठीक किया जा सकता है। दरअसल टॉन्सिल्स की जो बीमारी है वो संक्रामक होती है, यानी कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पर आसानी से फैल जाती है। किसी भी संक्रमित व्यक्ति के साथ बर्तन, कप या फिर अन्य सामान चीज़ों को साझा करने से भी ये फैल सकता है। इम्यून सिस्टम का कमजोर होना इसकी सबसे बड़ी वजह होती है। कमजोर इम्यून सिस्टम वाले लोग, जैसे कि एच I V oblique AIDS वाले लोग, कीमोथेरेपी से गुजर रहे लोग, उनमें टॉन्सिल सहित संक्रमण होने की संभावना अधिक होती है। कुछ व्यक्तियों को क्रोनिक टॉन्सिल्स का भी अनुभव हो सकता है, जहां पर टॉन्सिल्स में समय समय पर बार बार सूजन होती है। क्रोनिक टॉन्सिल्स क्रोनिक साइनस संक्रमण, एलर्जी या फिर अन्य इम्यून सिस्टम डिसऑर्डर की वजह से होते हैं। इसके लिए कुछ उपाय आप घर पर ही कर सकते हैं, जैसे कि नमक वाले पानी से अगर आप गरारे करते हैं तो इससे आपको राहत मिल सकती है। गरारे एंटीसेप्टिक हो सकते हैं या फिर साधारण नमकीन गरारे से भी संक्रमण को जल्दी दूर किया जा सकता है। ये गले की खराश और दर्द को शांत करते हैं और सूजन को भी कम करते हैं। आपको तत्काल आराम तो ये नहीं देंगे, लेकिन अगर आप लगातार इसे करते हैं तो आपका बैक्टीरिया खत्म हो सकता है। दो से तीन मिनट तक रेगुलर आपको दिन में दो बार गरारे करने हैं। इसके अलावा अगर आपके टॉन्सिल सूज गए हैं, दर्द हो रहा है, तो आप एक गिलास गर्म दूध लें, उसमें थोड़ा सा शहद और हल्दी मिलाएं। शहद और हल्दी दोनों में जीवाणुरोधी और आरामदायक गुण होते हैं जो कि टॉन्सिल्स को राहत देते हैं और दर्द को भी कम करेंगे। आप गर्म चाय में भी शहद मिलाकर पी सकते हैं। रात में जब आप सोते हैं तो ये दर्द आपको बढ़ सकता है, इसीलिए आप रात को गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पीनी चाहिए। यही नहीं, इसके अलावा दोस्तों लौंग या अदरक भी आपको बड़ा फायदा दे सकती है। लौंग में यूजिनॉल होता है जो कि प्राकृतिक दर्द निवारक और एंटीबैक्टीरियल होता है। एक या अधिक लौंग अपने मुंह में रखें, उसे नरम होने तक चूसते रहें। तो ये कुछ कारण है दोस्तों। हालांकि अगर दिक्कत ज़्यादा है तो आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। ये सिर्फ केवल वो उपचार हम बता रहे हैं जो कि आयुर्वेदिक हैं, जिनके साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं होते, लेकिन डॉक्टर से ही आपको सारी चीज़ें करवानी है। डॉक्टर से ही आपको एक बार कंसर्न ज़रूर करना है। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा।